हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो है Underbody Hit के बारे में। अब आप Indian Roads की कंडीशंस तो जानते ही हैं आप सभी। तो जब हम इंडियन रोड पे चलाते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि गाड़ी नीचे लगती है। तो मैं आज बताने वाला हूं आपको कि प्रोबेबली अगर आपकी गाड़ी नीचे लगती है, आपको कोई आवाज़ आती है अचानक से, तो आपकी गाड़ी में क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात कि गाड़ी नीचे टच की है तो कुछ ना कुछ तो नुकसान होगा ही होगा, बट नुकसान कितना ज़्यादा है कि उसे रिपेयर करवाना पड़ेगा या नहीं करवाना पड़ेगा, बात इस चीज़ पे आ जाती है। अब अलग अलग गाड़ियों में अलग अलग पार्ट सबसे नीचे होता है बॉडी में। तो फ्रेंड्स, मैं कॉमनली तीन सिचुएशंस डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहली स्पीड ब्रेकर की सिचुएशन, कि कोई स्पीड ब्रेकर इतना ही बड़ा आ गया हाईवे पे, जो ट्रक्स वगैरह के लिए बनाया गया होता है कि बड़े बड़े स्पीड ब्रेकर होते हैं कि गाड़ी आपकी आगे से ही टच कर जाए। और उस केस में तो फ्रेंड्स सबसे पहली बात आपका बम्पर हिट करेगा। सेकंड केस की मैं बात करूं तो वो जब गाड़ी हम किसी ब्रेकर के ऊपर से टपाते हैं तो जो Breakover angle होता है, मतलब दोनों टायर्स के बीच वाली जगह से गाड़ी का फ्लोर टच कर जाए, गाड़ी की चेसिस टच कर जाए या गाड़ी का साइलेंसर टच कर जाए। एंड थर्ड केस, अगर हाईवे पे चलते हुए किसी ट्रक के पीछे से और ट्रक के बीच में से एकदम बड़ा पत्थर अचानक आपके सामने आए और उस टाइम आप सिचुएशन को कंट्रोल ना कर सकें और गाड़ी उस पत्थर के ऊपर से निकल जाए। तो फ्रेंड्स, ये तीन सिचुएशंस पॉसिबल हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्पीड ब्रेकर की सिचुएशन की। तो स्पीड ब्रेकर की सिचुएशन में मोस्टली आजकल गाड़ियों में Engine Splash Guard आता है। तो अगर कोई बड़ा स्पीड ब्रेकर सामने की साइड से हिट करता है तो मोस्टली आपका बम्पर टूट सकता है, लॉक टूट सकता है बम्पर के, या Engine Splash Guard है वो हिट कर सकता है, स्क्रेप कर सकता है ब्रेकर के ऊपर। तो उससे कोई इतना ज़्यादा Damage नहीं है, वो चीज़ बनी ही प्रोटेक्शन के लिए है, तो वो उसका कोई इतना इशू नहीं है एंड वो इतना रिपेयरेबल की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो प्लास्टिक पार्ट है, वो कोई बॉडी का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट नहीं है, उसे आप हटा के भी गाड़ी चला सकते हैं। अगर बम्पर बहुत अननेसेसरीली, अगर आप गाड़ी बहुत स्पीड में थे और बम्पर बिल्कुल टूट चुका है तो उसे आप निकाल के भी गाड़ी चला सकते हैं, ईजीली चलेगी। सेकंड केस था Breakover angle. जब हम पार्किंग से निकल रहे होते हैं तो जो छोटी सी पुली होती है या छोटे टाउन्स में पुलियाँ बनी होती हैं उनके ऊपर, सीवरेज के ऊपर, तो वहाँ पे क्या होता है, गाड़ी एकदम सामने से नीचे उतर जाती है, तो बीच वाले पार्ट से दोनों टायर के बीच में से गाड़ी हिट करती है। तो उस केस में मोस्टली क्या होता है, गाड़ी का फ्लोर स्क्रेप करता है। अब आप यहाँ देख सकते हैं वीडियो में कि मेरी गाड़ी का राइट साइड में ये फ्लोर का पीस चेंज हुआ हुआ है, जहाँ जहाँ आपको ये मेटल अलग से दिख रहा है। यहाँ पे क्या हुआ था फ्रेंड्स, को गाड़ी किसी से टच हो गई थी, किसी रिलेटिव से, और काफ़ी लोड था उस टाइम इस जगह, और गाड़ी इतनी तेज़ ब्रेकर पे टच हुई कि ये फ्लोर बीच में से फट चुका था और सिर्फ कारपेट रह गया था एंड नीचे की साइड से सेंटर में बहुत बड़ा होल हो चुका था। तो फ्रेंड्स, पॉसिबल Damage इस केस में यही होते हैं कि मोस्टली गाड़ियों के साइलेंसर की वेल्डिंग खुल जाती है, आपकी गाड़ी की आवाज़ चेंज हो जाएगी, या फिर आपकी गाड़ी का फ्लोर टूटने के चांस हैं, बहुत रेयर चांस है तो काफ़ी तेज़ हिट कर जाए तो, अदरवाइज़ स्क्रैचेस आएंगे एंड अदरवाइज़ कोई इतना मेन इशू नहीं है, इसके साथ भी आप गाड़ी को चला सकते हैं। थर्ड केस है हमारा जब गाड़ी के सामने अचानक से पत्थर आ जाए। और फ्रेंड्स जो सेकंड केस है Breakover angle का, उसे हम इग्नोर भी कर सकते हैं। अगर गाड़ी को थोड़ी क्रिस क्रॉस पैटर्न में उतारें, थोड़ा सा टेढ़ा करके गाड़ी को टपाएं ब्रेकर के ऊपर से, या अगर सिचुएशन पॉसिबल नहीं है टेढ़ा करने की तो दो जने उतर जाएं गाड़ी से, तो थोड़ी सी गाड़ी अप उठ जाती है और फिर गाड़ी स्क्रेप नहीं करती। थर्ड केस है फ्रेंड्स, अगर गाड़ी के सामने हाईवे पे अचानक से पत्थर आ जाए। ये केस बहुत बार होता है इंडियन रोड पे, और वो पत्थर आता कहाँ से कि जो ट्रक्स में से गिर जाता है या किसी ट्रक का टायर पंचर होता है तो वो साइड में ईंटें वगैरह लगाते हैं और उन्हें हटाते नहीं हैं। तो अचानक से जब वो आ जाए तो आपको सबसे पहले पैनिक नहीं करना है, क्योंकि फ्रेंड्स पैनिक करने से कुछ नहीं होगा। अगर आप एकदम, कुछ लोगों को मैंने देखा एकदम मैनूवर करते हैं गाड़ी को और गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल होकर हिट कर जाती है। तो पत्थर हिट करना बेटर है कि गाड़ी का Accident हो जाए उससे, क्योंकि फ्रेंड्स पत्थर हिट करेगा तो सबसे पहला Damage मोस्ट प्रोबेबली क्या होगा कि गाड़ी के आगे Oil sump होता है, वो Damage हो जाएगा, वो लीक हो जाएगा या वो टूट सकता है, उसकी पैकिंग लीक हो सकती है, जिससे क्या होगा सारा इंजन ऑयल ड्रेन हो जाएगा। एंड गाड़ी अगर आप सेम इंजन ऑयल ड्रेन होने के बावजूद आपके मीटर में एक चेक लाइट आएगी इंजन प्रेशर की, वो जो कीप टाइप बनी होती है वो लाइट ऑन हो जाएगी कि गाड़ी का ऑयल प्रेशर लो है। तो फ्रेंड्स उस टाइम आपको गाड़ी को और चलाना नहीं है, अदरवाइज इंजन सीज हो जाएगा। सेकंड जो अंडर बॉडी में हिट हो सकता है वो होता है गियर बॉक्स। गियर बॉक्स अगर गाड़ी का हिट हो गया तो एज सच तो वो रिजिड होता है, बट उसकी अगर माउंटिंग वगैरह हिल गई तो गाड़ी के गियर हार्ड हो जाएंगे और आपको फील होने लग जाएगा कि हाँ गियर बॉक्स की माउंटिंग हिली है, थोड़ा गियर हार्ड होने लगे हैं। थर्ड जो पॉसिबल केस है वो यही है कि बहुत रेयर चांसेस में ऐसा होता है कि वो पत्थर पीछे जाके फ्यूल टैंक पे हिट कर जाए। फ्यूल टैंक भी लोएस्ट हैंगिंग पार्ट ही होता है, just left side passenger seat के नीचे होता है मोस्टली। एंड वहाँ पे वैसे तो फ्यूल टैंक की जो स्ट्रक्चर होती है वो इस हिसाब से होती है कि अगर उस पर कोई चीज़ हिट करेगी तो वो अंदर की साइड दब जाएगा बट लीक नहीं होगा। बट ऐसे केसेस भी हुए हैं कि गाड़ी के फ्यूल टैंक लीक हुए हैं। मैंने खुद X U V five double O का फ्यूल टैंक लीक होते हुए देखा है पत्थर लगने की वजह से। तो फ्रेंड्स अगर उस टाइम भी फ्यूल लीक हो गया तो आ, वो भी आपको गाड़ी आप उस टाइम नहीं चला सकते। तो फ्रेंड्स जब भी आपके साथ ऐसा हो तो या तो गाड़ी को जाने दें, मोस्ट प्रोबेबली अचानक से मैन्यूवर ना करें अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है कि आप गाड़ी को कंट्रोल कर पाएंगे। एंड जैसे ही कोई चीज़ हिट करे उसी टाइम आपको पाँच दस सेकंड में गाड़ी को साइड में लगाना है, रोक के विजुअली इंस्पेक्ट करना है कि क्या चीज़ लीक कर रही है, कोई चीज़ Damage तो नहीं है। मेरे साथ भी बहुत बार होता है, मैं भी रुक के गाड़ी को विजुअली इंस्पेक्ट करता हूँ कि गाड़ी में कुछ Damage हुआ है क्या। मोस्ट प्रोबेबली आप देख सकते हैं Oil sump है ऑल्टो का और इस पर स्क्रैचेज आप देख सकते हैं, बेंड भी हुआ हुआ है, कई कई जगह से थोड़ा बहुत दबा भी हुआ है, क्योंकि फ्रेंड्स ग्राउंड क्लियरेंस का इशू है। आपने मेरी पहली वीडियोज़ भी देखी है, तो गाड़ी लगती रहती है नीचे, नॉर्मल बात है। बट ये है कि लगने के बाद आप उसे इंस्पेक्ट ज़रूर करें। अब कभी कभी नहीं तो अगर आप पार्क करेंगे गाड़ी लाके, अगर छोटी मोटी भी लीकेज होगी तो आपको पता चल जाएगा, सुबह ऑयल की ड्रॉप्स मिलेंगी आपको फ्लोर के ऊपर।
तो फ्रेंड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग यही है कि आपको गाड़ी को रोक के विजुअली इंस्पेक्ट करना है और बड़ी गाड़ी जैसे ट्रक, बसेस, इनके पीछे चलने से अवॉइड कीजिए, थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन कीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स इनका तो क्या होता है, ग्राउंड क्लियरेंस होती है बहुत ज़्यादा और ये किसी भी बड़े ऑब्जेक्ट के ऊपर से निकल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए। Thank you so much for watching. इसी तरह के कंटेंट को देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए AutomobileGyan को।